देश में मेडिकल टूरिजम का सूरज अपने चरम पर पहुंचने से पहले ही डूबने लगा है देश में इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी के कारण मोटी जेब वाले विदेशी मरीज देश बजाए थाइलेंड, सिंगापूर और मलेशिया खरूख कर रहे है देश में केवल सेर्स अपर्टे के लिए नहीं आते हैं देश में सस्ते में इलाज करवाने वाले लोगों की भी संख्या काफी बढ़ती जा रही है बहतर हेल्थ केर और सस्ती इलाज की वज़ा से दूर देशों के मुकाबले भारत में इलाज करवाना काफी सस्ता पड़ता है लेकिन पिछले कुछ समय से सिंगापूर, थाइलेंड, टर्की, कौलालंपूर जैसे देश भी भारतिय मेडिकल टूरिजम को कड़ी चुनौती देने में लगे हैं भारत का मेडिकल टूरिजम बाजार करीब 10 हजार करोड पैसे ज़्यादा का है और देश में इलाज करवाना भी काफी सस्ता है अमेरिका में जहां हार्ट सर्जरी के लिए धाई लाख डॉलर खर्च दने पड़ते हैं वही भारत में ये सिर्फ 70 हजार डॉलर में हो जाता है वहीं plastic surgery के लिए भी अमेरिका में 5 से 7000 डॉलर लगते हैं जो भारत में करीब 3.000 डॉलर है Angioplastic के लिए अमेरिका में 30.000 डउलर लगेंगे वहीं भारत में ये सिर्फ 7.000 डॉलर में हो जाएगा इसी को बढ़ावा देने के लिए भी टूर आपरेटर्स अब नए खास मेडिकल टूरिजम पैकेज़ निकाल रहे हैं अभी हर्याना में मेडिकल सिटी आ रही है उसमें सारे हॉस्पिटल्स होंगे वर्ल्ड क्लास एक ही जगा पे और हर स्पेशालिटी आपको एक जगा पे मिल जाएगी तो आदमीं पो कहीं जाने की जूरती वर्ल्ड स्टेंडर होटल्स होंगे पास में रेलेटिव होटल में रह सकते हैं सारा कुछ एक जगा में हो जाएगा जानकारों का मानना है कि भारत में ना सिर्फ इलाज सस्ता है बलकि इलाज के बाद की जरूरी सुविधाएं भी काफी बहतर हैं लेकिन भारत में जरूरी medical infrastructure की कमी के चलते जानकारों का मानना है कि इस ख्षेत्र पर दक्षिन एशियाई बाजार हा भी हो सकते हैं